Hello Doston Namaskar, आपको अपने Technical Braj चैनल पर आपका स्वागत है। टेक से रिलेटेड कहीं भी कोई भी दिक्कत होती है मोबाइल से रिलेटेड तो आप नीचे कमेंट कर दीजिए, बेझिझक आपका उसका सॉल्यूशन मिल जाएगा। तो दोस्तों आज देख सकते हैं मेरे पास मोटोरोला का यह फ़ोन है। अगर आपको नहीं पता कि इसका मॉडल नंबर क्या है तो वो वाला वीडियो देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिससे कि मोटोरोला का कोई भी फ़ोन है आप मॉडल नंबर जानकारी ले सकते हैं कि कौन सा फ़ोन है वो। ओके, तो चलिए आज मैं इसको बात करता हूँ कि आप इसका Hard Reset कैसे करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका पासवर्ड लगा होगा, पैटर्न लगा होगा, लेकिन आप नहीं जानते होंगे कि कौन सा पैटर्न है कौन सा पासवर्ड है। तो इसके लिए सिंपल से एक ही तरीका है, Hard Reset करना। ओके, तो Hard Reset कैसे करेंगे उसके लिए क्या करना होगा, Hard Reset करने से एक बात और मैं आपको बता दूं कि इसमें आपके जितने भी डाटा है, फाइल्स है, वो सब सारे डिलीट हो जाएंगे, फोटो चेंज मीडिया। तो उसके लिए सबसे पहले आपको इसको डिवाइस को टर्न ऑफ कर देना, यहाँ से पावर ऑफ। ओके, जैसे आप पावर ऑफ कर देंगे उसके बाद आपको पावर बटन और आपको वॉल्यूम अप बटन एक साथ दबा के रखना है। तो जैसे आप इसे एक साथ दबा के रखेंगे तो ये देख सकते हैं इसके Recovery Mode में आप चले आएंगे। ये देख सकते हैं आप ही के सामने, ये देखिए जैसे आप इसके Recovery Mode में चले आएंगे उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं एरो, एरो को ऊपर नीचे करने के लिए आपको वॉल्यूम अप बटन प्रेस करना है। ओके, और ये वॉल्यूम डाउन करेंगे तो ओके का काम करेगा। तो देख सकते हैं जैसे मैं वॉल्यूम अप डाउन ऊपर वाला दबा रहा हूँ। ओके, तो ये देख सकते हैं एरो ऊपर नीचे हो रहा है। तो यहाँ पे एक ऑप्शन दिखाई देगा Recovery Mode वाला, तो फर्स्ट वाले पे सिलेक्ट करना है, उसी के सामने एरो, और उसके बाद वॉल्यूम डाउन बटन आपको दबाना है। जैसे आप ये दबाएंगे तो ये फ़ोन का आपको Recovery Mode में चला जाएगा। देख सकते हैं फिर से आपको वॉल्यूम अप डाउन करने के करके यहाँ पे नीचे आपको दिखाई दे रहा है रिकवरी बटन। उसके बाद ये देखिए आगे आप इसके Recovery Mode में। ओके, अब आपको क्या करना है, वॉल्यूम अप डाउन की मदद से आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा Wipe Data factory reset, उसके बाद आपको पावर बटन, उसके बाद आपको क्या करना है, फैक्ट्री रीसेट डाटा पे क्लिक करना है, फैक्ट्री डाटा रीसेट पे, उसके बाद पावर बटन पे क्लिक कर देना। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे उसके बाद ये फ़ोन आपका रिबूट होगा। उसके बाद यहाँ पर रिबूट now option दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करके आपको पावर बटन दबा देना है। जैसे ही आप क्लिक कर देंगे तो उसके बाद फ़ोन आपका रिबूट होगा। उसके बाद ये फ़ोन आपका Hard Reset हो जाएगा, जैसा कि आप सिंपल सा देख ही सकते हैं। ये देखिए मेरा फ़ोन रीस्टार्ट हो रहा है। तो साथियों यहाँ पर देख सकते हैं मेरा फ़ोन रीस्टार्ट हो गया। ओके, और यहाँ पे भी मेरा ये फ़ोन जो था फैक्ट्री डाटा रीसेट हो गया, यानी कि फुल रीसेट, Hard Reset जिसे बोलते हैं। तो इस तरह से आप अपना Hard Reset कर सकते हैं। फिर भी अगर कोई दिक्कत होती है तो नीचे कमेंट कर सकते हैं। ओके, तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मेरा factory data Hard Reset हो गया। और इसके आगे का अगर नहीं मालूम कि आपका जो एफ आर पी bypass कैसे करते हैं, यानी कि जीमेल यहाँ पे डाल रहे हैं और ये देख सकते हैं यहाँ पर लॉक लगा हुआ है। ओके, तो ये वाला वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगर इसे आप रिसॉल्व नहीं कर पा रहे हैं तो।